मित्रों, दान से अक्षय पुण्य प्राप्त होता है और साथ ही जाने अनजाने में किए गए पाप कर्मों के फल भी नष्ट हो जाते हैं। शास्त्रों में दान का विशेष महत्व बताया गया है। इससे पुण्य कर्म में समाज में समानता का भाव बना रहता है और जरूरतमंद व्यक्ति को भी जीवन के लिए उपयोगी चीजें प्राप्त हो जाती है। आइए एक कथा सुनाते हैं दान का महत्व। एक व्यापारी जितना अमीर था उतना ही दान पुण्य करने वाला। वह सदैव यज्ञ पूजा आदि कराता रहता था। एक यज्ञ में उसने अपना सब कुछ दान कर दिया। अब उसके पास परिवार चलाने लायक भी पैसे नहीं बचे थे। व्यापारी के पत्नी ने सुझाव दिया कि पड़ोस के नगर में एक बड़े सेठ रहते हैं, वह दूसरों के पुण्य खरीदते हैं, आप उनके पास जाइए और अपने कुछ पुण्य बेचकर थोड़े से पैसे ले जाइए, जिससे फिर अपना काम धंधा शुरू हो सके, परिवार चले। पुण्य बेचने की व्यापारी की इच्छा नहीं थी, लेकिन पत्नी के दबाव के कारण और बच्चों के भूख के चिंता के कारण वे पुण्य बेचने के लिए तैयार हुए। पत्नी ने रास्ते में खाने के लिए चार रोटियाँ बनाकर दी। व्यापारी चलता चलता उस नगर के पास पहुँचा जहाँ पुण्य के खरीदार सेठ रहते थे। उसे भूख लगी थी। नगर में प्रवेश करने से पहले उसने सोचा कि भोजन कर लिया जाए। उसने जैसे ही रोटियाँ निकाली, एक कुतिया तुरंत के जन्मे अपने तीन बच्चों के साथ आकर उस जगह खड़ी हो गई। कुतिया ने बच्चे जंगल में जन्म दिए थे, बारिश के दिन थे और बच्चे छोटे थे, इसलिए वह उन्हें छोड़कर नगर में नहीं जा सकती थी। व्यापारी को दया आ गई। उसने एक रोटी कुतिया को खाने के लिए दे दिया। कुतिया पलक झपकते रोटियाँ चट कर गई, लेकिन वह अब भी भूख से हाँफ रही थी। व्यापारी ने दूसरी रोटी, फिर तीसरी और फिर चारों रोटियाँ कुतिया को खिला दी। खुद केवल पानी पीकर सेठ के पास पहुँचा। व्यापारी ने सेठ से कहा कि वह अपना पुण्य बेचने आया है। सेठ अपने काम में व्यस्त था। उसने कहा कि ठीक है, शाम में आओ। दोपहर में सेठ भोजन के लिए घर गया और उसने अपनी पत्नी को बताया कि एक व्यापारी अपने पुण्य बेचने आया है, उसका कौन सा पुण्य खरीदूं। तो सेठ की पत्नी बोली, सेठ की पत्नी जो थी वो बहुत पतिव्रता और सिद्ध स्त्री थी। उसने ध्यान लगाकर देखा कि आज व्यापारी ने कुतिया को रोटियाँ खिलाई है। उसने अपने पति से कहा कि उसका आज का पुण्य खरीदना जो उसने एक जानवर को रोटी खिलाकर कमाया है, वह उसका अब तक का सर्वश्रेष्ठ पुण्य है। व्यापारी शाम को फिर अपना पुण्य बेचने आया। सेठ ने कहा कि आज आपने जो यज्ञ किया है मैं उसका पुण्य लेना चाहता हूँ। व्यापारी हंसने लगा। उसने कहा कि अगर मेरे पास यज्ञ के लिए पैसे होते तो क्या मैं आपके पास पुण्य बेचने आता?
सेठ ने कहा कि आज आपने किसी भूखे जानवर को भोजन कराकर उसके और उसके बच्चे के प्राणों की रक्षा की है, वही पुण्य चाहिए मुझे। व्यापारी वह पुण्य बेचने को तैयार हुआ। सेठ ने कहा कि उस पुण्य के बदले वह व्यापारी को चार रोटियों के वज़न के बराबर हीरे मोती देगा। चार रोटियाँ बनाई गई और उसे एक तराजू के पलड़े में रखा गया। दूसरे पलड़े में सेठ ने एक पोटली भरकर हीरे जवाहरात रखे। पलड़ा हिला तक नहीं, दूसरी पोटली मंगवाई, फिर भी पलड़ा नहीं हिला। कई पोटलियों के रखने पर भी जब पलड़ा नहीं हिला तो व्यापारी ने कहा, सेठ जी, मैंने विचार बदल दिया है, मैं अब पुण्य नहीं बेचना चाहता। व्यापारी खाली हाथ अपने घर की ओर चल पड़ा। उसे डर था कि कहीं घर में घुसते ही पत्नी के साथ झगड़ा झंझट कलह न शुरू हो जाए। जहाँ उसने कुतिया को रोटियाँ डाल दी थी, वहाँ से कुछ कंकड़ पत्थर उठाए और साथ में रखकर गांठ बाँध दी। घर पहुँचने पर पत्नी ने पूछा कि पुण्य बेचकर कितने पैसे मिले, तो उसने थैली दिखाई और कहा, इसे भोजन के बाद रात को ही खोलेंगे। उसके बाद गाँव में कुछ उधार मांगने चला गया। इधर उसकी पत्नी जब से थैली देखी थी उसे सब्र नहीं हो रहा था। पति के जाते ही उसने थैली खोली, उसकी आँखें फटी रह गई। थैली हीरे जवाहरातों से भरी थी। व्यापारी घर लौटा तो उसकी पत्नी ने पूछा कि पुण्यों का इतना अच्छा मोल किसने दिया, इतने हीरे जवाहरात कहाँ से आए? व्यापारी को अंदेशा हुआ कि पत्नी सारा भेद जानकर ताने तो नहीं मार रही है, लेकिन उसके चेहरे की चमक से ऐसा लग नहीं रहा था। व्यापारी ने कहा, दिखाओ कहाँ है हीरे जवाहरात? पत्नी ने लाकर पोटली उसके सामने उलट दी, उसमें से बेशकीमती रत्न गिरे। व्यापारी हैरान रह गया। फिर उसने पत्नी को सारी बात बता दी। पत्नी को पछतावा हुआ कि उसने अपनी पति को विपत्ति में पुण्य बेचने को विवश किया। दोनों ने तय किया कि इसका कुछ अंश निकालकर व्यापार शुरू करेंगे। व्यापार से प्राप्त धन को इसमें मिलाकर जन कल्याण में लगा देंगे। ईश्वर आपकी परीक्षा लेता है। परीक्षा में वह सबसे ज्यादा आपके उसी गुण को परखता है जिस पर आपको गर्व हो। अगर आप परीक्षा में खरे उतर जाते हैं तो ईश्वर वह गुण आप में हमेशा के लिए वरदान स्वरूप दे देते हैं। अगर परीक्षा में उत्तीर्ण न हुए तो ईश्वर उस गुण के लिए योग्य किसी अन्य व्यक्ति की तलाश में लग जाते हैं। इसलिए विपत्ति काल में भी भगवान पर भरोसा रखकर सही राह चलनी चाहिए। आपके कंकर पत्थर भी अनमोल रतन हो सकते हैं। तो बोलिए जय सिया राम, जय जय सिया राम।